नमस्कार, मैं हूं संजीव शर्मा। तो आज आपको बता दें कि आज बुधवार का दिन और मार्केट वीक है। दो सौ आठ पॉइंट्स नीचे क्लोजिंग हुआ है। मार्केट आज रेड में है। सेंसेक्स आपके सामने आप देख रहे हैं दो सौ आठ पॉइंट्स रेड में। तो हो ये रहा है कि मार्केट जैसे बढ़ी है तो उसमें higher levels पे रेजिस्टेंस आ रहा है और इंडेक्स ऊपर जा नहीं पा रहा और profit booking लोग करते हैं। लोग अपने शेयर्स जो रखे हैं उनके बाद उसको बेचने के लिए आते हैं, जिसकी वजह से बाज़ार में सेलिंग प्रेशर बनता है। कोई एक सेक्टर उठता है, शुरू करता है उठना, तो उसके बाद उसमें सेलिंग प्रेशर आता है, तो वो सेक्टर में फिर से एक सबड्यूड सेंटिमेंट आ जाता है। तो देखिए, आज जो बड़ा ट्रेंड आपके सामने लाए हैं वो ये है कि आज consumer durable stocks जो हैं, मतलब जो ये एसीज और फैंस, टीवी, ये सब चीज़ें जो बनाते हैं, तो इन कंपनीज में आज अच्छा उछाल आया। आपके सामने देखिए डिक्सन टेक्नोलॉजीज़, ये बनाते हैं इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, काफ़ी बड़ी कंपनीज़ के लिए, एमएनसीज़ के लिए, इनके एक्सपोर्ट्स भी बहुत अच्छे हैं। तो ये stock आज देखिए सात परसेंट से ज़्यादा बढ़ा हुआ, क्योंकि इनका जो रिजल्ट्स है उसका आउटलुक बहुत रोबस्ट है, बहुत अच्छा पाइपलाइन है और इंडिया अब एक मैन्युफैक्चरिंग हब की तरह भी उभर रहा है। तो ये यहाँ जो पहले आपको इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट्स इंपोर्ट करने पड़ते थे, एसी इंपोर्ट कर रहे हैं, टीवी इंपोर्ट कर रहे हैं, मोबाइल फ़ोन्स इंपोर्ट कर रहे हैं, तो अब ये कोशिश रही है गवर्नमेंट की भी और उन्होंने एनकरेज किया है कंपनीज़ को कि आप विद इन इंडिया मैन्युफैक्चर कीजिए। तो वो एक बहुत बड़ा एक अपने आप में सेगमेंट और मार्केट खुलता जा रहा है। तो डिक्सन इसमें प्राइम प्लेयर है। तो ये देखिए सात परसेंट से ज़्यादा जो stock है वो आज अप है। डिक्सन जैसी ही कंपनी एम्बर एंटरप्राइजेज, ये भी आउटसोर्सिंग करते हैं इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की, ये भी देखिए चार परसेंट से ज़्यादा stock अप है। उसके अलावा बड़ा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स का नाम क्रॉम्पटन ग्रीव्स कंज्यूमर इलेक्ट्रिकल्स, ये आप जानते हैं हर तरीके के इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स बनाते हैं, फैंस और बाकी सब चीज़ें। तो ये stock लगभग चार परसेंट आज अप है। तो आज consumer durables में बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिली है। उसके अलावा जो सेक्टर आज अप था वो था फार्मा का, फार्मा एंड हेल्थ केयर, उसमें आज अच्छा जंप था। देखिए सेंसेक्स का टॉप गेनर जो है वो हैवी वेट फार्मा कंपनी है सन फार्मा। ये आज दो परसेंट stock जो है आज बढ़ा हुआ है। वैसे भी हमने आपको बताया कि फार्मा तब चलता है जब बाकी सेक्टर्स डाउन होते हैं, तो वो एक डिफेंसिव सेक्टर है। तो फार्मा जो है आज ये चला है, सन फार्मा दो परसेंट अप, उसके अलावा लॉरस लैब्स छः परसेंट से ज़्यादा अप। तो आज एक सबड्यूड दिन था मार्केट्स के लिए, मतलब मार्केट सेंटिमेंट वीक था, सेलिंग भी आ रही थी और सिक्सटी टू थाउजेंड क्रॉस करना बाज़ार के लिए अभी मुश्किल है। तो आज के लिए बस इतना ही। आपसे चाहते हैं इजाज़त। Thank you for watching and good bye for now.